जहिंद वंदे मातरम आप सभी का एक वार फिर से विजपत एजुकेशन के इस ओनलाइन प्लेटफॉर्म में हार्दिक स्वागत है अभिनंदन है आज एक वार फिर से फिजिक्स में आज हम स्टडी करेंगे साउंड के चैप्टर को जिसके अलग-लग हमारे टाइप रहने व के आते हैं उसके मादेम से हम इनको स्टडी कर रहे हैं जितने भी हमारे टीचिंग एक्जाम है एच पी टाइट है सी टाइट है या फिर नॉन मेडिकल जहां पर साइंस रिलेटिड कोईशन आप से पूछे जाते हैं फिजिक्स के उन सभी के लिए आज की एक लास आपके इंपॉर्टेंट रहने वाली है हमारी एक क्लास यूट्यूब और एप्लिकेशन दोनों के उपर हमारी लाइव चलेगी और इसके बाद जो आने वाले सेशन है वो सारे के सारे हमारे पेड रहने वाले हैं वो सिर्फ आपको हमारे ऑफिशल एप के उपर विजेपर्थ और विजेट कर सकते हैं तो देखिए सबसे पहला क्वेशन क्या है आपके पास वाइक कैन नॉट दा साउंड इस हीर ओन दा मून देखिए बेसिक कॉंसेप्ट हमें साउंड के बारे में पता है हम इसको जो है वो सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चिन के माधिम से इसको और मून ठीक है next because there is no water on the moon देखिए water का तो कोई concept लग नहीं रहा है third हमें दिया गया there is no atmosphere on the moon and sound cannot travel without medium yes this is बिलकुल yes this is right option c जो है वो हमारा सही रहेगा क्योंकि इसमें लिखा गया है no atmosphere on the moon जो चांद है वहाँ पर कोई भी atmosphere नहीं है और sound को travel करने के लिए किस चीज़ की जरूरत होती है एक medium की जरूरत होती है जिसमें से जो हमारे medium रहते हैं वो रहते हैं solid उसके बाद है liquid और third हमारा रहता है gassy state तो sound जो है वो किसी ने किसी एक medium में जो है वो travel करती है so those option c is the right answer next question which is the incorrect statement with regard to ultrasound wave आपको यहां पर incorrect statement जो है वो ढूंड़नी है ultrasound से related ultrasound wave से related आपको यहां पर चीज़ जो है वो बतानी है देखिए पहला क्या दिया गया है they are high frequency wave यह तो सही है क्योंकि सबसे पहले अगर हम sound की बात करें तो सबसे पहले आती है हमारे पास infra ठीक है जिसकी range आती है हमारे पास zero से लेके कहां तक 20 hertz तक आती है फिर आती है हमारे पास audible wave जिसको हम सुनते हैं वो आती है 20 से लेके 20 kilohertz यह आप सभी जानते हैं 20,000 hertz तक और last में आती है ultrasound तो ultrasound की 20,000 से ज़्यादा इसका मतलब यह तो high frequency wave यह तो और सही है उसका है next they are used in industries and for medical purpose हाँ medical purpose में भी इसक ultrasound waves का यूज किया जाता है ultrasound करने के लिए MRI जो हम करवाते है ultrasound है sonography है इन सभी में इसी परकार की wave का यूज करते हैं तो यह भी हमारा सही है next time they travel among well-defined path even a presence of obstacles यह भी बिल्कुल सही चीज़ा आपको बताई गई है कि जो ultrasound wave जो ultrasonic या फिर ultrasound wave है वो एक well-defined path में क्या करती है आग घुश जाती है ठीक है मतलब कि अगर कोई इसके सामने अगर obstacle आता है तो उस चीज़ को वो check कर सकती है जैसे कि अगर कोई एक metal का block है और उस metal के block के अंदर कोई एक दरार आ गी है तो हम इसको check कैसे करते हैं यहां से हमने ultrasonic की कितनी waves भेजी तीन भेजी आप देख सकते है लेकिन जब मेरे पास result आएगा तो सिर्फ दो ही निकलेंगी क्योंकि जो third है वो यहां पे टकरा जाएगी यह कोई एक obstacle है यह दरार है यहां पे टकरा जाएगी तो इसका मतलब है हम इसकी help से किसी एक obstacle को भी check कर सकते हैं तो यह भी हमारा से ही है नेक्स देखिए option D ultra sound cannot be reflect back from the defective location नहीं यह चीज जो है वो गलत है ultra sound जो है वो reflect back होके आती है क्योंकि जो sonar system है जो की ships में use किया जाता है sound navigation and ranging जिसको हम कहते हैं तो यह हमारी ultrasonic के उपर ही depend करता है जिसमें ultrasonic wave जो है वो इस obstacle के साथ टकरा के जो है वो बारपी से आती है option D is question का right answer रहेगा next देखिए the speed of sound dash as it passes from solid to gaseous medium तो आपको यहां पर बताना है कि जो speed of sound है वो solid से जब gaseous medium में जाती है तो क्या करती है घटती है या फिर बढ़ती है आपको उसकी form बतानी है कि वो क्या change होती है या फिर change नहीं होती है तो देखिए speed of sound जो है वो सबसे होगी solid में होगी solid के बाद liquid liquid के बाद किसमें gases में होगी इसका मतलब solid में सबसे जादा और gases में सबसे कम तो जब मैं solid से gases state में जाओंगा तो इसका मतलब है मेरी जो speed है वो क्या हो रही है कम हो रही है decrease हो रही है यहां पर भी बोला गया solid to gases medium इसका मतलब decrease होगी तो right option option D जो detect cracks and flaws in metal block, यह देखिए मैंने पहले ही आपको बता दिया, अगर कोई metal block है, उसके अंदर कोई cracks है, तो हम किस चीज का use करते हैं, यह मेरे पास कोई एक लोहे का कोई एक piece है, ठीक है, अब बाहर से तो यह plane है, लेकिन अंदर मानके चलते हैं, यहाँ पे कोई एक दरार है, तो इ देखिए मैंने कितनी भेजी, 5 भेजी, लेकिन यह wave direct आ जाएगी, यह wave जो अब यहाँ पे टकरा जाएगी, यह के करेगी, इस दरार के साथ टकरा आगी, यह भी टकरा जाएगी, यह direct पास आ जाएगी, अब देखिए input में मैंने कितनी भेजी, 5, output में मेरे पास कितनी आई इसका मतलब है कि कहीना कहीं पे जो वो दो बेव जो कहीना पहीं पे टकर आ गई है तो किसकी help से हम किसी चीज को पता कर सकते हैं कि उसके अंदर कोई crack है यह फिर नहीं है तो हम यूज करते हैं अल्ट्रा सॉनिक बेव या फिर अल्ट्रा साउंड हम इसको कहते हैं सो option B जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा next देखिए question number 5 हमारा यह रहेगा through which of the following medium can sound not travel sound उसमें travel नहीं करनी चाहिए तो हमने पहले तो यह जान लिया कि sound को travel करने के लिए किस चीज की जरूरत होती है medium की जरूरत होती है यह हमने पहले से ही पढ़ लिया ठीक है medium की जरूरत होती है अब medium कौन सा हो सकता है solid हो सकता है liquid हो सकता है gas हो सकता है अब देखिए steel जो है यह तो solid है इसमें तो sound जाएगी air क्या है एक gas है इसमें sound जाएगी milk क्या है एक liquid form है उसमें से भी हमारी sound pass out हो जाएगी लेकिन vacuum vacuum का मतलब होता है जहाँ पे कोई भी particle नहीं है वहाँ पे gases का कोई भी particle नहीं है न कोई और उसमें चीज़ है जैसे की moon है तो moon में क्या है atmosphere ही नहीं है वहाँ पे हम क्या बोलेगे कि यह vacuum है तो vacuum में हमारी sound travel नहीं करेगी इसलिए option भी इस question का बिलकुल सही answer रहेगा अगला next question देखी sound wave cannot travel in the sound wave किसमें travel नहीं करती है अब देखी जो भी मैं यहाँ पे आप से question यहाँ पे put up कर रहा हूँ वो कहीं नहीं पे एक या दो question बार बार आपके repeat होंगे इसलिए मैंने repetition की form में रखे गए हैं ताकि आपका जो presence of mind है आप direct उस question को hit कर सके question पूछने का तरीका अलग हो सकता है लेकिन आपकी जो question की form है उसको understanding करने का जो तरीका वो आपका एक ही होना चाहिए sound wave किस में travel नहीं करती है अभी मैंने आपको बता है किस में travel नहीं करती है vacuum में travel नहीं करती है sound को travel करने के लिए किस चीज की जरूरत होती है sound को travel करने के लिए medium की जरूरत होती है सबसे ज़्यादा speed solid में फिर आएगी liquid में और last में आएगा किसमें gases में ठीक है जी option c इसका right answer रहेगा next question which of the following are false इसमें से कौन सी चीज जो है वो गलत है गलत आपको बताना है sound wave are dash waves sound wave को कौन सी wave के नाम से हम जानते हैं यह आपको यहाँ पर बताना है कि देखी काफी interesting question यहाँ पर है और थोड़ा सा logical question है sound wave are pressure wave नहीं sound wave को हम pressure wave नहीं बोल सकते क्योंकि sound और pressure का कोई relation नहीं है sound जो है वो pressure के साथ relate ही नहीं करती sound सिर्फ और सिर्फ relate करती है किस quantity के साथ temperature के साथ sound अगर sorry temperature को अगर बढ़ाते हैं तो sound भी की भी जो range है वो क्या करेगी speed जो है वो बढ़ेगी अगर temperature को कम करते हैं तो sound की जो speed है वो भी क्या होगी कम होगी तो pressure तो इसका answer नहीं है अब यह तीनों के तीनों जो इसके next जो इसमें यह बताया गया है यहाँ पर यह काफी interesting सी चीज़े है ठीक है interesting है क्योंकि जो sound wave है उसको हम longitudinal भी बोलते हैं mechanical भी बोलते हैं electromagnetic भी बोलते हैं ठीक है अब यहाँ पर थोड़ा सा interesting phenomena है एक वारा आप इस question को थोड़ा अच्छे सा understand करें कि हम option B, C या, D में से किसको जो है वो हम correct जो है वो बता सकते हैं थोड़ा सा एक वार आप check कीजिए क्या हम इसको बोलेंगे क्या हम इसको बोल सकते हैं longitudinal बोलेंगे electromagnetic बोलेंगे या फिर mechanical बोलेंगे तो यह आपका interesting question है क्या हम sound को क्या बोल सकते हैं longitudinal बोलेंगे इसको mechanical बोलेंगे electromagnetic बोलेंगे या फिर transverse बोलेंगे यह भी कई बार question में हम से पूछ लिया जाता है हम sound को क्या बोलेंगे interesting question है हमारे लिए इसके बाद sound में अभी हम जो हैं वो सिर्फ nature of sound wave के बारें बात कर रहें next जो हमारी class रहेगी उसमें frequency of frequency range of sound wave के बारें बात करेंगे उसके बाद speed of sound से हमारे कुछ numerical बनेंगे उनके related हम बात करेंगे फिर हमारे statement वाले question रहेंगे इसमें characteristics of sound रहेगी eco रहेगी abbreviation है और last में radar and sonar के हमारे कुछ question रहेंगे तो sound से related लगब 5 से 6 classes जो है वो आपकी total total रहने वाली है और आपके लिए most important chapter जो है ये रहेगा ठीक है जी तो देखिए सबसे पहले जो sound wave है वो तो मैंने आपको बता दिये temperature के साथ correlate करता है अब जो sound wave है उसको हम longitudinal wave की form में भी हम उसको बोलते है ठीक है लेकिन depend करता है कि sound किस form है देखिए ये question जो है वो मेरे लिए भी थोड़ा सा नया है क्योंकि मैंने सिर्फ यही चीज़ पड़ी थी कि light जो है वो एक form में आती है और sound जो है उससे opposite आता है तो यह थोड़ी सी नई चीज़ है मेरे लिए भी क्योंकि जो sound wave है उसको हम longitudinal भी बोलते हैं और उसको as a transverse wave में भी उसको count किया जाता है अभी तक अगर जितनी भी अभी तक मेरी study हुई है उसमें सर्फ मैंने यही चीज़ पड़ी थी कि light जो है उसको हम क्या कहते है transverse wave कहते हैं और sound को हम क्या कहते हैं longitudinal wave करते हैं कहते हैं लेकिन थोड़ी सी एक extra जानकारी में आपको दूँगा sound is only the form of longitudinal wave ठीक है sound जो है वो सिर्फ एक longitudinal उसमें wave में ही count की जाती है लेकिन जब वो air और या फिर gases से pass out होती है तब लेकिन जब वो solid or liquid या फिर solid liquid बहुत से जब वो travel की जाती है तो उसका behavior as a transverse plus longitudinal दोनों के दोनों शो करते हैं तो थोड़ी सी नई चीज़ आपको मैं यहां पर बता रहा हूं एक बाट फिर से मैं repeat करता हूं मैंने आपको यह बताया कि जो light है वो कौन सा nature शो करती है transverse nature शो करती है मतलब कि उसकी जो बेव है उसके particle के perpendicular होंगी और जो हमारी एक sound है वो एक longitudinal में उसको बेव माना जाता है यानि कि वो parallel form में चलेंगी एक perpendicular होता है एक parallel होता है यह हम सब ही जानते हैं अब अभी तक मैंने सिर्फ इतना ही जाना था कि sound को हम क्या कहते हैं longitudinal कहते हैं लेकिन उसको हम तब कहेंगे basically sound को longitudinal ही जादा माना जाता है उसकी approximation जादा रखी जाती है लेकिन extra detail यह फिर जो advanced study है उसके regarding में आपको यह चीज़ बता रहा हूं कि जब वो gases state में होता है तब तो हम उसको longitudinal बोलते हैं लेकिन जब sound हमारी किसी solid से या फिर liquid से pass out होती है तब वो as a longitudinal plus transverse दोनों के दोनों nature वो शो करता है तो sound wave जो है वो क्या है एक longitudinal wave है उसको electromagnetic wave हम नहीं बोलेंगे क्योंकि electromagnetic wave के लिए travel करने के लिए किसी एक medium की जो है वो ज़रूरत रहती है तो sound जो है वो without medium हमारा sorry electromagnetic wave जो है हाँ उस electromagnetic wave that require a medium of transmission ठीक है उसको एक medium की ज़रूरत होती हम इसको electromagnetic नहीं बोलेंगे इसको हम बोलेंगे as a longitudinal wave ठीक है as a longitudinal wave और हम इसको एक mechanical wave भी यहाँ पर बोल सकते है तो B and D जो है वो बोत हमारे option के रहेंगे correct रहेंगे थोड़ी सी typing error है यहाँ पर यहाँ पर I think longitudinal की जगह जो था वो transverse wave जो था वो होना था option B and D जो है वो बोत हमारे इसके correct answer रहेंगे next देखिए which of the following is not a quality of sound wave sound wave की quality नहीं है तो amplitude यह sound wave में आता है अब देखिए sound wave को थोड़ा understand करते हैं यह कोई एक wave है यहां से जा रही है ठीक है इस तरीके से कोई sound wave जो आप हो जाती है यह 0 से चली यह इसका एक half complete हो गया इस point के उपर a point के उपर एक half complete बी के उपर दूसरा यह positive से जारी है यह negative से जारी ठीक है यहां तक तो आपको पता है अब जो maximum height यहां पर attain की जाती है किसी wave के द्वारा यहां से distance को हम क्या बोलते हैं amplitude बोलते हैं ठीक है एक बोलते हैं और यहां से लेके यहां तक जब एक cycle हमारी complete होती है उसको हम frequency के नाम से जानते हैं या फिर जब यह उपर वाले जो main highest point है crust crust या फिर जो नीचे वाले हमारे down वाले highest point है या फिर ट्रॉफ ट्रॉफ इनके बीच के distance को हम क्या कहते हैं wave length कहते हैं तो देखिए quality of sound wave में कौन सी यहां पे चीज नहीं ह है aptitude, sorry amplitude तो होगा ठीक है उसके आदर time period and frequency यह भी होगा sound की speed भी होती है यह भी होगा लेकिन density जो है वो इससे correlator नहीं कर रहा है इसलिए option D जो है वो इसका क्या रहेगा right answer रहेगा next question देखिए which of the following is the time taken for a complete oscillation of a sound wave in the density of the medium ठीक है आपको बताना है इन में से कौन सा हमारा right option रहेगा which of the following is the time taken for a complete oscillation of a sound wave in the density of medium उसको हम क्या कहेंगे जब एक पूरा एक oscillation जो है वो complete हो जाता है किसी दिये हुए time में ठीक है उसको हम क्या कहते हैं यह यहाँ पर बताना है ठीक है तो उसको हम क्या कहेंगे time period कहेंगे कितने time में time period के नाम से हम उसको बता देंगे ठीक है frequency इसका right answer नहीं होगा क्योंकि frequency cycle per unit time होता है ठीक है cycle जितने cycle complete की कितने time में उसको हम frequency कहते हैं इसलिए option need time period जो है इसका right answer रहेगा next question sound can transmit from sound किस से transmit हो सकती है पहले ही मैंने आपको बता दिया option दिये गया है solid, liquid, gas या फिर all option option D जो है वो इसका क्या रहेगा right answer है क्योंकि solid से भी pass out हो जाती है liquid से भी pass out हो जाती है और gases से भी pass out हो जाती है solid में सबसे जादा speed उसका liquid में उससे कम होगी और gases में उससे भी कम होगी next question देखिए at what stage should the medium require for transmission of gas कौन सा medium जो है वो उसके लिए होना चाहिए देखिए मैंने पहले आपको बता दिये question पूछने का तरीका अलग है लेकिन बात मैं वही चीज़ आपको यहाँ पर बार बार बता रहा हूँ repetition में कुछ question आएंगे क्योंकि आपके base को यही चीज़े जो है वो clarify करेंगी at what stage should the medium require for transmission of solid solid, gas, fluid या फिर all of these तो medium कौन सा होना चाहिए solid में भी travel करता है gas भी एक medium है, fluid यानि कि liquid भी medium है इसलिए option D all of these इसका जो है वो right answer रहेगा next देखिए the technique used to absorb noise by using soft and porous surface is cold उसको हम क्या कहते है the technique used to absorb noise ऐसी कौन सी technique है जिसकी help से हम क्या करते है sound को हम क्या करते है absorb कर लेते है ठीक है देखी काफी interesting question है काफी interesting question है जातर बचे यहीं पर गलती करते है उस technique का आपको नाम बताना है जिसकी help से हम क्या करते है उस noise को absorb कर सकते है क्या बोलते हैं को sound protection बोलते हैं audio security, rotation या फिर absorption बताईए क्या इसका जो है वो right answer रहेगा तो इन चार options में से हमें बताना कि आसी कौन सी technique है जिसका हम use करते हैं sound को absorb करने के लिए तो उसका जो right answer आपका रहेगा वो है option number A sound protection ठीक है क्या इसका right answer रहेगा sound protection एक ऐसी technique है जिसकी help से हम absorb करते है noise को by using soft and porous surface ठीक है इसलब की हम उस sound को क्या करते है absorb कर लेते हैं जैसे theater बगारा में होता है ठीक है तो उसको हम क्या कहते है sound protection उस process को technique को हम क्या कहते है sound protection कहते हैं जैसे कि कोई एक hall है ठीक है जादा क्या होती है soft होती है यानि कि रूई वाली या फिर fiber वाली चीज़े हैं ताकि वो noise को क्या कर ले एब्जॉब कर ले तो उस technique को क्या कहा जाता है sound protection कहा जाता है sound का जो direct relation है वो है vibration से जैसे कि मैं किसी भी चीज़ को जब हीट करता हूं ठीक है जैसे कि मैंने आप यहां पर आवाज सुनिएगा मैंने हीट किया अब मैं क्या कर रहा हूं एक pen से एक copy के उपर जो वो मार रहा हूं तो जब वहां से vibration निकलेगी तो उसकी बज़े से क्या produce होगी sound produce होगी तो इसका मतलब sound का direct relation किस से है vibration से है sound जो है वो एक क्या है form of energy है जो कि vibration से क्या होती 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 है और हमारे कानों तक पहुंचती है ठीक है option b is the right answer next question देखिए compression and rear fraction are due to variability of किस की बज़ा से होता है तो compression and reflection किस की बज़ा से होता है ray reflection की बज़ा से magnetic difference की बज़ा से temperature की बज़ा से या फिर air pressure की बज़ा से कि आपको बताना है यानि कि compression मतलब कि वो compress हो जाती जैसे की spring होता है अगर मैं normal spring की बात करूं इस तरीके का हमारा normal spring होता है compression का मतलब है कि हमने उसको क्या कर दिया बिलकुल compress कर दिया बिलकुल expand करना या ना करना वो depend करता है किसके उपर temperature के उपर pressure जो है उसका कोई भी relation sound के साथ है नहीं बनता है तो आप pressure को बिल्कुल भी touch मत कीजिएगा इसका जो right answer रहेगा option C temperature differences का right answer रहेगा जो भी अगर आपके doubt रहते हैं आने वाली जो sound से related हमारी 5 ये 6 classes रहेंगे उसमें सारे के सारे A to Z आपके वो clear हो जाएंगे next question देखिए sound intensity is measured तो sound intensity को किसमें measure किया जाता है reactor scale में टेसला में decibel में या फिर हर्ट्स में तो देखिए reactor scale जो है बहुत हो भुकंप को measure करते है टेसला जो है वो magnetic से जुड़ा है तो decibel इसका right answer रहेगा क्योंकि हर्ट्स जो है वो हमारे किसके unit होते है frequency के unit है तो Sun intensity को हम measure करते है ंडेसीवल में किसमें measure करते है ंडेसीवल में जिसको जो है वह वह डीवी के नाम себе वह लखा जाता है next one अबहर्ट इस the standard unit of measuring the frequency of sound wave अभी हमने बात कर ली कि हम क्या कहते है sound के जो यूनिट रहते हैцы उसको हम क्या कहते है वैसे decibel कहते हैं ठीक है क्या कहते हैं decibel कहते हैं लेकिन question में हलका सा change है question में हलका सा change उसको आप ध्यान से देखिए question में बोला गया what is the standard unit for measuring the frequency measuring the frequency यानि कि हमें frequency के unit बताने है sound wave में जो frequency उसके unit क्यों होते हैं उसके unit होते हैं और मैं अगर frequency की बात करूँ तो number of cycle per unit time तो यह इसका जो है वो formula रहता है जिसको burn by T के नाम से भी हम लिखते हैं hertz जो है वो इसके क्या आते हैं units आते हैं next one sound is the burn of the following sound wave है क्या tindle wave है mechanical wave है surface है या फिर electromagnetic wave है तो देखिए मैंने पहले ही जो हमारा first question था या second था उसमें मैंने आपके साथ यह discuss किया था कि sound wave जो है वो electromagnetic wave तो नहीं हो सकती ठीक है दो option मैंने बताये थे एक mechanical बताया था एक longitudinal बताया था तो option B यहाँ पर mechanical है इसलिए B जो है वो इस question का right answer रहेगा ठीक है mechanical wave को जो है वो travel करने के लिए एक transport या फिर medium की जरूरत होती है वैसे sound wave को भी travel करने के लिए medium की जरूरत है और यह एक form of energy है इसलिए इसको mechanical wave के नाम से जानते हैं next one when the sound passes through the air the particle of air जब sound air से pass की जाती है तो वो जो particle है उनके related आपको चीज़ जो है वो बतानी की कौन सा option से ही है vibrate in the direction of propagation of wave क्या वो उसी direction में propagate करते हैं यह आपको बताना है don't vibrate propagate नहीं करते हैं vibrate but not in the certain direction उस direction में वो propagate नहीं करते हैं और उस क्या बोला है last one is the perpendicular to the direction of propagation ठीक है चार option इनों नहीं दे दिये को हम longitudinal wave कहते हैं और longitudinal wave में जो direction रहती है वो कैसी रहती है विलकुल parallel रहती है transverse की case में क्या होता है कौन सा बनता है perpendicular बनता है option D तो होगा नहीं क्योंकि sound wave कि के regarding आती parallel यहनि कि direction जो है वो same रहेगी second option में था vibrate ही नहीं करेंगे तो अगर vibrate ही नहीं करेंगे तो sound produce ही नहीं होगी option B तो होगा नहीं option C में बोला था vibrate होंगे लेकिन उस direction में नहीं होएंगे तो देखी sound wave जो है वो longitudinal wave है इसका मतलब है same direction वो parallel में जाते हैं इसलिए option A हमारा सही रहेगा option A में बताया कि vibrate in the direction of propagation of the wave उसी direction में जाएंगे इस direction में हमारी vibration जा रही है उसी direction में हमारी wave जा रही है तो option A जो है वो इसका right answer रहेगा next question sound is the form of dash wave that produce hearing तो हम sound wave को किस नाम से जानते हैं कि वो क्या produce करे hearing को produce करे sound को हम basically जानते हैं किस wave से mechanical wave से हमने इसके तीन चार question हमने mechanical के पढ़ लिये हैं option B हमारा right answer रहेगा next question देखिए what are the sound wave in the air sound wave in the air यह काफी अच्छा question यहां पर बताया गया है कि sound wave को हम किस चीज से जानते हैं तो मैंने पहले ही आपको बता दिया sound wave longitudinal और transverse both behavior show करता है air में वो जाएगा longitudinal में solid liquid में जाएगा longitudinal plus transverse both लेकिन जो आपने majority देनी है वो किस case के लिए देनी है वो आपने देनी है longitudinal के लिए so option C जो है वो इस question का right answer रहेगा और longitudinal में आपने ध्यान में रखना है कि जो direction है वो कैसी रहेगी बिलकुल पैलर रहेगी और transverse के case में क्या होता है direction हमारी perpendicular हो जाती है last question है आज किस class का sound wave travel on following तो किसमें ये travel करता है first option दिया गए different speed in different medium second है same speed in different medium third 10 meter second in bud और last है speed in a single medium देखिए last option से start करते है speed in single medium की बात की गई है तो ये हमारा गलत है क्योंकि हर किसी medium में क्या होती है speed अलग होती है मैंने पहले बताया था solar में speed जादा होगी liquid में थोड़ी कम और gases में उससे भी कम होगी 10 meter second in bud तो देखिए यहाँ पे 10 accurate हो सकता है लेकिन unit हमारे गलत है क्योंकि speed के unit क्या होते है meter per second होते है meter second दिया तो option c भी नहीं होगा same speed in different medium देखिए medium जगर different है तो speed भी क्या होगी different होगी option b नहीं आएगा option a हमारा इस question का बिल्कुल right answer रहेगा तो ये हमने बिल्कुल basic से question अभी सिर्फ हमने nature of sound wave के बारे में जो है वो बात की है सिर्फ और सिर्फ sound के nature के बारे में अभी हमने पड़ा और nature में दो चीजें हमने main जानी पहली है mechanical wave और दूसरा है longitudinal wave इन दोनों को आप अपने mind में रखें अभी सिर्फ basic सी चीजें इसमें start हुई है अभी nature of sound wave के बारे में discuss किया उसके second chapter हमारा रहेगा frequency range of sound wave उसके बाद speed of sound का एक chapter तीसरा उसके चोथा chapter हमारे पास रहेगा characteristics of sound पांच मा रहेगा eco उसके बाद last हमारा रहेगा sonar and radar का chapter तो total 6 chapter आपको मिलेंगे उसमें different type के जो हमारे HP TAT, CTAT या फिर जितने भी हमारे other जो science related हमारे exam रहते हैं चाहिए वो entrance exam हो या फिर आप हिमाचल के किसी exam की तियारी करें जिसमें science के numerical पूछे जाते हैं उनके लिए भी यहाँ पे numerical जो हैं वो इस class में करवाया जाएंगे तो अभी सिर्फ first class हमारी हुई है जादा जानकारी के लिए आप जो हैं वो हमारे विजयपत app को download करें प्ले स्टोर के उपर आप जाहिए विजयपत comment exam preparation आप search कीजिए आपको इस तरीके का जो platform है आपको देखने को मिलेगा आप download कीजिए और check कीजिए कि आप किस level की तयारी जो है वो आप चाहते हैं इसमें different हमारे paid courses या free classes को आप join कर सकते हैं जो आपके different exam को पाल कराने में काफी helpful रहेगी जो आने वाली हमारी classes है वो सिर्फ और सिर्फ हमारे paid watches के लिए रहेगी ये class हमारी सिर्फ application और YouTube दोनों के उपर apply है सभी users के लिए अभी तक ये free है लेकिन आने वाली classes हमारी सिर्फ और सिर्फ paid classes ही रहेंगी तो जितने भी हमारे science के courses है उनमें आपके class देखने को मिलेगी जादा जानकारी के लिए बैचेर्स के लिए आप www.vijepath.education.com के उपर जा सकते हैं या फिर हमारे इस help line number के ओपर भी contact कर सकते हैं ज़दी एक नई class के साथ मैं आपसे मिलूँगा तब तक के लिए जय हिंद जय भारत